हमारा पूरा देशी टिक टॉक पे आगया तो डॉक्टर कॉन बनेगा, इंजिनियर कॉन बनेगा, आर्टिस्ट कॉन बनेगा, बाकी लोग क्या करेंगे? अभी तक मैंने 25 बीड़ बना रहे हैं, जिसमें कुछ बंदू के चल लिए हैं अब की ख्वाइशे हैं, आप नी कर सकें, तो बच्चे पत हो करें क्योंकि हम एक बर फॉन लेते हैं हाथ में और हमारे दो तिन गंटे का निकल जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता बच्चे मर रहे हैं, गेम्स खेलते केलते हैं, मर रहे हैं, पीज़ खाखा के खाना खाता समय भी फोन चलाता था और टीबी तो देखना छोड़ देता था मैंने बस जो भी होता था फोन में होता था 200 लाइक आगए है 400 लाइक आगए इसका मतलब यह नहीं की बच्चा हो करियर उसी चीज़ का बनाएगा लोग टैंटरम्स भी थ्रो करते हैं चिलाने लगते हैं बत्तमीजी करने लगते हैं बहर पर कोई से भी चोटी सी चोटी बात पर मतलब घुसा आने लगता था अगर आप देखेंगे एक फैमिली को आज की तारीक में डिनर खाते भी देख लेंगे तो अगर पांच लोग गया तो पांचों के हाथ में मुबाइल होगा दोस्तों से बात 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 बाहर खेलना मेरना मतलब बहुत कम हो गया था इंडिया आज की तारीक में सेलफी डेथ कैपिटल आफ दे वर्ल्ड है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा डेथ जो होते हैं इंडिया में होते हैं सेलफी किचते किचते आपका बच्चा कहीं बहुत ज़ादा मुबाइल तो नहीं देख रहा मुबाइल देखना एक बात है और मुबाइल देखने के बाद उसको कहीं implement तो नहीं कर रहा या फिर उसका personality disorder तो नहीं हो गया ये सारे ऐसे सवाल हैं ऐसी बाते हैं जो आपके और हमारे घर के जो बच्चे हैं वो ये सब बार बार करके दिखा रहे हैं और हम उनको देख भी रहे हैं प्रॉब्लम ये आ रही है कि जिसमें एजुकेशन में इस उमर में जो बच्चों की का ध्यान पढ़ाई में होना चाहिए वो सारा ध्यान उनका मॉबाइल में है अपने आपको सवारने में है अपने आपको बेदर तरीके से प्रेजन करने में है तो इस समस्या का आखिर निदान क्या है बच्चे क्यों परस्नालिटी डिसाउडर का शिकार हो रहा है आए चल कर आज इसे के ओपर बाच्चित करते हैं एक कला होना एक किसी चीज़ की एक गिफ्ट होना और उस गिफ्ट को आगे चल के करियर बनाने में बहुत अंतर है अगर आप यह सोचने लगें कि जी मैं ज़रा सा मैं सारे कामा पाता बोल दूँगा तो इसका मतलब मैं नैशनल लेवर का आवार्ड वेनी सिंगर बन्जागों वो चीज़ सही नहीं है बच्चो एई आई ओ यू की खोज किसने करी मुझे तो नहीं बता अरे सिंपल यार गोल मालके तुशार कपूर ने एई याई याई इस चीज़ को चलते है थोड़ा पेरेंट्स को भी सोचना चाहिए कि जस्ट बिकॉस सौ लोग ने बोल दिया 200 लाइक आ गए 400 लाइक आ जो भी सोचल मीडिया पर देखता था तो उन सब को कॉपी करने कोश्च करता था और कुछ होती थी और कुछ नहीं होती थी क्योंकि लाइक और व्यूस थी यह थे ते है कुछ लोग टैंट्रम्स भी त्रो करता हैं चिलाने लगते हैं बत तमीजी करने लगते हैं कि नहीं उन्हें फोन चाहिए ही चाहिए अगर हमारा पूरा देशी टिक टॉक पे आ गया तो डॉक्टर कॉन बनेगा इंजिनियर कॉन बनेगा आर्टिस्ट कॉन बनेगा बाकी लोग क्या करेंगे मैंने भी घरवाल सुचित करके मैंने फोन मंग लिया तो जब मेरे को फोन मिला तो फिर में फेस्बुक वाटस अप या शोशल मीडिया पे ज्यादा ऑनलाइन रहना लग तो धीरे दीरे मेरी यह आदत हो गई हर थो मिनित में हर पांच मिनित में हर देस मिनित में उसे फोन अपना देखना होता है कि इसमें क्या नोटिफिकेशन आई है ना एंप कर तो उस चीज़ के चलते हैं कि उसक对 मुबाइल में हो असली अऍ्य वोक लिए था आ कि फॉल ए यह इंका हम क चीज्व क्वi और नोग आफल में ज़से खरें तो अजया कि व्याइन है उसक्त तीक बच्चो की सोच होती है इस वेज़ के दुछ विए च्छली है चार घंटे फोन के मैं रह ईंसकता था, खाना घाता से मैं भी फोन चलाता था और टीवी तो देखने छोड़ देता मैंने बस जो भी होथा था था फोन में होता पूरे दिन इनके पीजा बगर पीजा बगर आते रहते हैं ओर करते हैं पटाफट मोबाइल आप में और खाना खाते-खाते मोबाइल करते हैं eating disorders ऐसे हो रहे हैं कि वही बात है कि इंस्टरग्राम पर फेस्बुक पर आप मॉडल्स को सेलेब्रिटीज को फॉलो कर रहे हो उनकी बॉडी इमेज आप एक आइडल बॉडी इमेज क्रेट करी भी है अब तक मैंने 25 बीड़ो ना रखिया है जिसमें कुछ बंदू के चलनी है जिसमें मैं रूका दर्ती चलने लगी वहतला सुलो मोसन कुछ में भागते वारा सुलो मोसन हो जा रहा है सौरी अब मैं सल्लेशन में नहीं रह सकती है अब फिल्मों में अगर सल्मान खाने गाड़ियों के बीच में आ रहा है गाड़ी के ऊपर से चड़के कूद रहा है तो इसका ले थोड़ी असलियत में भी ऐसा हो जाएगा बच्चे को चोट तो पहुंची सकती है ना आप य चास न्की सेफटी रोव ओपर क्या क्या लगा कर लगते है, पेरेंट्स को समय मैं नहीं आता है यह असल में इतना दिमार लगाते हैं कि यह के एसे लिए मुत उने लगता है कि हमारी लाइफ उन से बिकार है वो उनसे अपनी लाइफ को कंपार करते हैं वो यह नहीं समझ आपने बच्चे से पूचा कि बच्चा क्या चाहता है। या कोई और किसी चीज का बिजनस करना चाहता है। क्या होता क्या है फोन चराने से? बैटरी खतम हो जाती है। जो आज कर जो फेमस हो रहे हैं, हम भी सोचते हम भी उसमें आजए, हमारी कैटेग्री आजए उसमें, हम भी अपने नाम कमान चाहते हैं को तरफ से कि हमारा जो जाधा focus है वो इसी पर जा रहा है कि हमारी body कैसी दिख रही है हम कपड़े क्या पहने हमारा you know image क्या होना चाहिए हमारी personality क्या होनी चाहिए हम उसी पर focus कर रहे है तो जो actual में हमारे इस time पे adolescence का जो actually focus होना चाहिए education पे अपने career पे वो सारा हट रहा है अगर आप देखेंगे, एक फैमली को आज की तारीख में डिनर खाते भी देख लेगे, तो अगर पांच लोग हैं तो फांचों के हाथ में मोबाइल होगा क्योंकि हम एक बार फोन लेते हैं हाथ में और हमारे 2-3 घंटे का निकल जाते हैं हमें पता ही नहीं चलता हम Instagram, Facebook, Twitter जो भी हम चला रहे हैं इन सब में हमारे 2-3 घंटे कान एक लिए हमें नहीं पता चला अभी के आया है कि parents जो है छोटे टे 5 साल के बच्चे हैं 6 साल के बच्चे हैं उनको बड़ी-बड़ी बाते बलवाते हैं बच्चे तो तुतला के बोलरहे हैं लेकिन उनको एसा ऐसी ऐसी बाते बताते हैं कि रटवाते हैं करके बार बार बोलते जाएं दो इस से क्या होता है बच्चे को भी जब बड़ा होगा तो इतना अदर स्ट्रेस हो जाता है इस चीज का constant pressure to perform, constant pressure to please others इस प्रेशर के चक्कर में बच्चे को डिप्रेशन एंग्जाइटी की दिख्धत जाधा हो सकती है अब तो कहा पड़े हो अभी के आए कि सोशल मीडिया जितना आता यूज हो रहा है जितना आता मॉबाइल यूज हो रहा है उसके चलते लोगों की आसपास की जो सोशल लाइफ है वो तो बिल्कूल ही खतम हो गई फिर दोस्तों से बात बाथ बात बाहर खेलना, मतलब बहुत कम हो गया था, ना के बराबर, और फिर जब बार भी पास होई, तो घर पर जाते हैं में रहने लगिया, तो फोन मेरे को जाते हैं में तक खिले हैं, फिर वो आदत और बढ़े गई, और फिर टिक्टोक आया, और आप बच्चे को बोलें कि इस से जादा समय आप मुबाइल पर नहीं तो बाहर खेलना कितना ज़रूर ही है अकर बच्चा पूरे दिन मोबाइल में रहे रहेगा एक्सरसाइज नहीं करेगा तो हेल्थ कहां से बनेगी हेल्थ भी नहीं बनेगी इंडिया आज की तारीक में सेलफी डेथ क्यापिटल आफ दे वर्ल्ल है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा डेथ जो होती है इंडिया में होती है सेलफी किशते किशते कोई खाई पे खीच रहा है, कोई परवत पे चड़कीच खीच रहा है, कोई बिरिज पे खीच रहा है, कोई कहीं खीच रहा है अभी मैंने आलफिलाल में पढ़ा था, कोई नदी में एक कपल खीच रहे थे, नदी में गिरे के मर गए दो मुझा ये अच्छी बात है कि आपका बच्चा परसनालिटी को लेकर बहुत ज़्यादा आवेर है और कॉंशास हो रहा है लेकिन इतना भी ज़्यादा वो कॉंशास ना हो कि वो समाजी एदबार से और जजबात यानी भावनात्मक दिश्टिकोन से वो इतना ज़्यादा दुनिया से कड़ जाए और किसी के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ ही नहीं कि उसको आगे बहुत सारी साइकारिकल प्र परसन रोहित के साथ मैं अकरम खान न्यूद बास्कित के लिए